Hello friends, welcome to Space Samant.
ये बैग बनाने के लिए तेरह इंच बाय सत्रह इंच के दो क्विल्टेड पीसेस, इसके अंदर रबर शीट और लाइनिंग यूज़ किया है। तेरह इंच बाय सत्रह इंच के दो लाइनिंग के पीसेस, कलर सेम है, इसके लिए मैंने लाइनिंग और फैब्रिक लिखा है। ये लाइनिंग मटेरियल है। बीस इंच बाय दो इंच के दो फैब्रिक के पीसेस और दो लाइनिंग के पीसेस। सत्रह इंच बाय छः इंच का एक पीस, इसके अंदर रबर शीट और लाइनिंग यूज़ किया है। साढ़े आठ इंच बाय छः इंच के दो क्विल्टेड पीसेस। सत्ताईस इंच बाय छः इंच का एक क्विल्टेड पीस। सत्ताईस इंच बाय छः इंच का एक लाइनिंग पीस। चार इंच बाय छः इंच के दो फैब्रिक के पीसेस। ये ऐसा ही फैब्रिक है, इसके बैक साइड में कुछ लगाया नहीं है। और चार इंच बाय छः इंच के दो लाइनिंग के पीसेस। सात इंच बाय सात इंच के दो फैब्रिक के पीसेस और सात इंच बाय सात इंच के दो लाइनिंग के पीसेस। आठ इंच बाय सात इंच के दो फैब्रिक पीसेस और आठ इंच बाय सात इंच के दो लाइनिंग के पीसेस। सत्रह इंच बाय नौ इंच के दो फैब्रिक के पीसेस। सत्रह इंच बाय नौ इंच के दो लाइनिंग के पीसेस।
सत्रह इंच बाय दस इंच का एक lining piece, thirty four inch by six inch का एक लाइनिंग पीस, सिक्स इंच के दो बेल्ट, बीस इंच के दो बेल्ट, सत्रह इंच का एक बेल्ट, फिफ्टी इंच का एक बेल्ट और तीन इंच के दो बेल्ट, ट्वेंटी सेवन इंच की एक जिप, सत्रह इंच के दो जिपर्स, चार रनर्स, ये दो हुक और एक एडजस्टर। और ये हमें इलास्टिक लेना है और ये दो बटन्स। इस तरह से एक पाइपिंग लेना है। ये वीडियो बनाते समय आप बैग में क्या-क्या चेंजेस कर सकते हैं ये मैं बता दूंगी, तो आप वीडियो एंड तक देखिएगा। सात इंच बाय सात इंच के ये दो फैब्रिक के पीसेस और सात इंच बाय सात इंच के दो लाइनिंग के पीसेस, उसमें से हम एक एक लेंगे। ये सात इंच बाय सात इंच का ये जो फैब्रिक है उसके ऊपर हम सेंटर फोल्ड कर लेंगे और यहाँ से हमें हाफ इंच मार्क कर लेना है। और ये हाफ इंच के मार्क से हमें लाइन खींचनी है। यहाँ हमें राउंड शेप देना है। और यहाँ से हमें कट कर लेना है। इस तरह से शेप में कटिंग करने के बाद हमें ये फैब्रिक ये लाइनिंग के ऊपर रख के इसके ऊपर सिलाई कर लेंगे। इस तरह से ये दोनों पार्ट रेडी हो गए। ऊपर की तरफ हमें पाइपिंग करना है। अगर आप पाइपिंग नहीं करना चाहते तो ये लाइनिंग यहाँ पर रख के उसके ऊपर सिलाई करना है और ये अंदर की तरफ मोड़ लेना है और उसके ऊपर प्रेस्टीज करना है।
अभी हमें ये 20 इंच बाय 2 इंच के ये दो फैब्रिक और लाइनिंग के पीसेस है, उसमें से हमें एक लेना है। ये दोनों फैब्रिक है और ये दोनों लाइनिंग है। हम इसके ऊपर एक साइड से सिलाई कर लेंगे। इस तरह से सिलाई करना है। अगर आप पाइपिंग नहीं करना चाहते तो आपको यहाँ पर सिलाई करके इसको उल्टा करना है एक साइड में। अभी हम इसको लाइनिंग अंदर की तरफ मोड़ के इसके ऊपर प्रेस्टीज कर लेंगे। इस तरह से ये दोनों पार्ट रेडी हो गए। हमें यहाँ पर प्रेस्टीज करना है। ये साइड में हम जॉइन करते समय सिलाई करेंगे। अभी हमें ये सात इंच बाय सात इंच का ये जो बनाया हुआ पार्ट है, इसके ऊपर हम ये जोड़ेंगे। ऐसे हमें रखना है। ये सिलाई होने के बाद ये एक्स्ट्रा फैब्रिक हम कट करेंगे। अभी हमें ये सिलाई अंदर की तरफ रखना है और उसके ऊपर प्रेस्टीज कर लेना है। इस तरह से हमें प्रेस्टीज कर लेना है। ऐसे हमारे ये दोनों पार्ट रेडी हो गए। अभी हम इसके ऊपर पाइपिंग कर लेंगे। पाइपिंग हमें इस तरह से रखना है, ऐसे फोल्ड करना है।
इस तरह से ये दोनों पार्ट के ऊपर पाइपिंग कर लिया है। अभी हमें तेरह इंच बाई सत्रह इंच का ये क्विल्टेड पीस लेना है। ये सत्रह इंच है, ये तेरह इंच है। इसका हम सेंटर मार्क करेंगे और सेंटर से हमें और एक फोल्ड करना है। और एक लाइन खींचनी है। वैसे ही हमें दूसरी साइड में कर लेना है। और इस तरह से हम शेप देंगे ये दोनों साइड में। और यहाँ हमें डेढ़ इंच मार्क करना है। ये मार्किंग के ऊपर हमें कट कर लेना है। अभी हम इसका सेंटर मार्क करेंगे। वैसे ही हमें ऊपर की साइड में करना है। और ये मार्किंग हम यहाँ पर रखेंगे। और इतना हमें सिलाई करना है। इतना सिलाई होने के बाद हम ऐसे फोल्ड कर लेंगे और ऐसे फोल्ड करके हमें ऊपर का जो मार्क है और ये जो लाइन है वहाँ पे हमें पिन से अटैच करके रखना है। और फिर हम ऐसे फोल्ड करेंगे और यहाँ पर हम एक पिन लगाएंगे। यहाँ पर हम पिन से अटैच कर लेंगे। और फिर हमें ये सिलाई कंप्लीट करेंगे। यहाँ तक आने के बाद हमें इसे टर्न करना है।
और फिर हम पिन निकाल देंगे। इस तरह से हमें ये सिलाई करना है। वैसे ही हम दूसरी साइड जोड़ेंगे। वैसे हमें पहले पिन से अटैच करना है, ऐसे फोल्ड करके, और फिर हमें ये पिन निकाल के यहाँ से हम सिलाई कर लेंगे। ये एक पॉकेट जॉइंट हो गया। वैसे ही हमें दूसरा पॉकेट जोड़ना है। ये साइड में ऐसे हमें ये दोनों पॉकेट्स जॉइन कर लेना है। इसके बाद हम ये चार इंच बाय छः इंच के दो फैब्रिक के पीसेस और ये दो लाइनिंग के पीसेस, उसमें से हमें एक एक लेना है। इसके ऊपर हम सेंटर मार्क करके एक साइड में राउंड शेप देंगे। इस तरह से राउंड शेप देके इसके ऊपर हम ये शेप के ऊपर हम कट कर लेंगे। इसके बाद हमें ये लाइनिंग रखना है और सिलाई करना है। अगर आप पाइपिंग नहीं करना चाहते तो आपको ये लाइनिंग फ्रंट की साइड में रख के उसके ऊपर सिलाई करके ये बैक साइड करना है। इस तरह से ये पार्ट रेडी हो गया। अभी हमें इसके ऊपर पाइपिंग कर लेना है।
इस तरह से ये दोनों पार्ट रेडी हो गए। ये मदर बैग बनाते समय आप कॉटन का फैब्रिक यूज़ करेंगे तो आपको ये पाइपिंग कॉटन की लगाएँगे तो बहुत सुंदर दिखेगी और मदर बैग नॉर्मली पाइपिंग करके ही अच्छी दिखती है। इसके बाद हमें यहाँ से साढ़े तीन इंच मार्क करना है और एक लाइन खींचनी है और ये हमें बड़ा पार्ट लेना है तो ये शेप बड़ा हो जाएगा। इस तरह से हमें शेप देना है। वैसे ही हम दूसरी साइड में देंगे। ये शेप के ऊपर हमें कट कर लेना है। अभी हम ये पार्ट इसका हम सेंटर करेंगे और ये सेंटर हमें ये मार्किंग के ऊपर रखना है और यहाँ से हमें हाफ इंच ऊपर रखना है। ये हाफ इंच जितना हम ऊपर रखेंगे और उसके ऊपर सिलाई कर लेंगे। इस तरह से ये दोनों पार्ट जॉइंट हो गए। अभी हमें ये 17 इंच का ये एक बेल्ट है। ये बेल्ट हम ये जो लाइन खींची थी ये लाइन के ऊपर हमें रखना है और उसके ऊपर सिलाई कर लेना है दोनों साइड से। इस तरह से ये बेल्ट जॉइंट हो गया। अभी हमें ये जो सेंटर मार्क है सेंटर से हमें टू एंड हाफ इंच पे दोनों साइड से मार्क कर लेना है और इसके ऊपर हम ये ट्वेंटी इंच का बेल्ट जॉइन करेंगे। इसमें से हम एक बेल्ट लेंगे। ये जो थ्रेड निकलते हैं इसके लिए हमें इस तरह से बेल्ट के दोनों साइड से कैंडल लगा के लेना है।
अभी हमें इसके ऊपर जॉइन कर लेना है। ये मार्किंग के बाहर से हम जोड़ेंगे। इस तरह से ये पार्ट रेडी हो गया। अभी हमें सत्रह इंच बाय नौ इंच के ये दो फैब्रिक के पीसेस है और ये दो लाइनिंग के पीसेस है, उसमें से हमें एक एक लेना है। इसके ऊपर हम ये सेवनटीन इंच की एक जिप जोड़ेंगे। ये सीधी साइड के ऊपर हमें जिप की सीधी साइड रखना है और उसके ऊपर लाइनिंग और सिलाई कर लेना है। ये सिलाई होने के बाद हम लाइनिंग अंदर की तरफ करेंगे और उसके ऊपर प्रेस्टीज कर लेंगे। इसके बाद हमें यहाँ से रनर डालना है और यहाँ हमें सिलाई करके एक्स्ट्रा लाइनिंग कट करना है। तेरह इंच बाय सत्रह इंच का पार्ट है, सत्रह इंच है, ये तेरह इंच है। इसके चारों साइड में हमें राउंड शेप देना है इस तरह से। वैसे ही हमें ऊपर की साइड कर लेना है और ये शेप के ऊपर हम कट कर लेंगे। इस तरह से ये कटिंग हो गया। अभी हमें ऊपर की साइड से फोर इंच पे मार्क करना है और एक लाइन खींचनी है और ये पार्ट की जिप की दूसरी साइड हम इस तरह से रखेंगे और इसके ऊपर सिलाई कर लेंगे। ये लाइन से थोड़ा नीचे रखना है और लाइन के ऊपर हमें सिलाई करना है। इस तरह से सिलाई होने के बाद हम ये उल्टा करेंगे और ये दोनों पार्ट एक के ऊपर एक हमें रखना है और उसके ऊपर सिलाई कर लेना है। यहाँ से हम सिलाई कर लेंगे।
ये एक जिप का पॉकेट रेडी हो गया। अगर आपको जिप नहीं लगाना है तो आप ये लाइनिंग बाहर की तरफ लगा के अंदर की तरफ मोड़ सकते हैं और यहाँ पर आप बटन लगा सकते हैं। तो ये एक बड़ा पॉकेट बनेगा। अभी हम इसके ऊपर ये जो सेंटर मार्क है उसके दोनों साइड से हम टू एंड हाफ इंच पे मार्क करेंगे और ये ट्वेंटी इंच का दूसरा बेल्ट है, बेल्ट हम इसके ऊपर जोड़ देंगे। इस तरह से हमारे ये दोनों पार्ट रेडी हो गए। अभी हमें आठ इंच बाय सात इंच के ये दो फैब्रिक के पीसेस और ये दो लाइनिंग के पीसेस, उसमें से हम एक एक लेंगे। ये आठ इंच की साइड है, उसके ऊपर हमें ये लाइनिंग पीस रखना है। और उसके ऊपर हमें सिलाई कर लेना है। ये सिलाई होने के बाद हम इस तरह से प्रेस करेंगे और ये जो इलास्टिक है वो हमें यहाँ से ऐसे रखना है और उसके ऊपर ये फैब्रिक, और यहाँ पे हम सिलाई कर लेंगे। ये सिलाई होने के बाद हम ये टर्न करके आगे की सिलाई करेंगे। ये इलास्टिक हम ऊपर की तरफ रखेंगे, इलास्टिक के ऊपर सिलाई नहीं आनी चाहिए। इसके बाद हमें ये इलास्टिक सिक्स इंच तक खींचना है। ये इस तरह से हमें देखना है। इसके बाद हम ये दूसरी साइड लॉक कर लेंगे।
और फिर इलास्टिक कट कर लेना है और ये सिलाई करके एक्स्ट्रा लाइनिंग कट करना है। इस तरह से ये दोनों पार्ट रेडी कर लिया है। अभी हमें ये साढ़े आठ इंच बाय छः इंच के ये दो कुल्टेड पीसेस इसके ऊपर हमें, ऊपर की साइड से हमें डेढ़ इंच मार्क करना है। और एक लाइन खींचनी है और इसका हम सेंटर करेंगे। और ये जो थ्री इंच के दो बेल्ट हैं उसमें से हमें एक लेना है और उसमें हम ये हुक डालेंगे। और ये मार्किंग के ऊपर रखना है और उसके ऊपर सिलाई कर लेना है। ऐसे ही हमने ये दूसरा पार्ट रेडी कर लिया है। अभी हम ये सिक्स इंच के दो बेल्ट हैं, ये हम इसके ऊपर जोड़ेंगे। ये जो लाइन खींची है उसके ऊपर हमें रखना है और दोनों साइड से सिलाई कर लेना है। इस तरह से ये दोनों पार्ट रेडी हो गए। अभी हम इसके ऊपर ये पार्ट रखना है और दोनों साइड से सिलाई कर लेना है। ये दोनों साइड जॉइंट होने के बाद हम यहाँ बॉक्स प्लेट करेंगे और उसके ऊपर सिलाई कर लेंगे। वैसे ही हमें दूसरा पार्ट बनाना है। ये वीडियो का सेकंड पार्ट हम कल अपलोड करेंगे।
आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करना ना भूलें। हमारे नए नए वीडियोस के अपडेट्स के लिए बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिए। Thank you for watching.